उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं जैन महासंगतियों के बारे में। तो जो जैन धर्म है उसके जो तीर्थंकर थे, प्रथम तीर्थंकर जो संस्थापक भी माना जाता है वो ऋषभ देव थे और इसमें कुल 24 तीर्थंकर हुए थे। जो महावीर स्वामी हैं, महावीर स्वामी को जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर चौबीसवें तीर्थंकर थे, ठीक है। तो महावीर स्वामी जो है उनका जन्म कुंडलग्राम में हुआ था और इनके पिता सिद्धार्थ थे, माता त्रिशला, पत्नी इनकी यशोदा थी। और जब ये तीस साल के थे इन्होंने गृह त्याग कर दिया था, घर अपना त्याग दिया था। और जो इनका तपस्थल था जहाँ पर इन्होंने तपस्या की थी वो थी तो ऋजुपालिका नदी के किनारे पर। और इनका जो निर्वाण है, जो मतलब इनकी मृत्यु हुई थी वो फोर सिक्सटी एट ईसा पूर्व में हुई थी पावापुरी में। तो देखिए जैन महासंगतियों के बारे में देख लेते हैं। तो जो इसमें जो जैन धर्म है इसमें दो संगतियाँ हुई थी। जो प्रथम जैन संगति है उसका जो समय है वो 322 ईसा पूर्व से 298 ईसा पूर्व था और ये पाटलिपुत्र में हुई थी। और इसके जो अध्यक्ष थे, इसकी अध्यक्षता की थी स्थूलभद्र ने, ठीक है। और इसमें क्या कार्य किया गया था, इसमें जो जैन धर्म के जैन धर्म जो है उसे दो पार्ट में विभाजित कर दिया गया था, श्वेतांबर और दिगंबर। और तब से अब तक जो जैन धर्म है उसमें अभी भी जो वर्तमान समय में भी जो जो जैन धर्म है उसमें यही दोनों जो समुदाय हैं वो हैं। तो इसमें श्वेतांबर जो संप्रदाय है उसके जो अनुयायी हैं वो सफ़ेद वस्त्र धारण करते हैं, जबकि जो दिगंबर है उसके अनुयायी अनुयायी जो हैं वो वस्त्रों का त्याग रखते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट जो सेकंड jain sangiti है वो पाँच सौ पाँच सौ बारह ईस्वी में हुई थी, ठीक है। समय याद रखिएगा कि पहली जो हुई थी तीन सौ बाईस से दो सौ अठानवे ईसा पूर्व में, लेकिन जो द्वितीय हुई थी वो पाँच सौ बारह ईस्वी में हुई थी और ये हुई थी वल्लभी में। और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे देव रिद्धिगणी, ठीक है। और इस इसमें जो कार्य हुआ था इसमें क्या हुआ था कि जो धर्म ग्रंथ थे, जैन धर्म के जितने भी धर्म ग्रंथ थे उनको लिपिबद्ध किया गया था, ठीक है। और एक मोस्ट क्वेश्चन है, आ, कई बार ये पूछा कई बार पूछा जाता है कि जो महावीर स्वामी थे उन्होंने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे। तो महावीर स्वामी ने जैन धर्म में अपने जो उपदेश हैं वो प्राकृत भाषा में दिए थे, जबकि जो गौतम बुद्ध हैं, महात्मा बुद्ध, उन्होंने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए थे। तो ये दोनों ही बात आप नोट डाउन कीजिएगा। तो ये थे हमारा आज का वीडियो। I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें और ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। Thanks for watching.